दोस्तों मार्केट में जो लॉसेस होते हैं ना, लॉसेस जो होते हैं दोस्तों, उसका सबसे बड़ा जो कारण है ना दोस्तों, वो दो है, दो ही कारण है। पहला है ओवर एनालिसिस, पहला है ओवर एनालिसिस एंड दूसरा है दोस्तों ओवर ट्रेडिंग। अगर ये दो चीज़ों से हम बच जाते हैं ना, एनालिसिस हमारी अगर सिंपल हो जाती है और ओवर ट्रेडिंग अगर हम कम कर देते हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस है, तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस है दोस्तों कि हम लॉसेस से बच जाएं। आज हमने कहाँ पे ट्रेड लिया है, क्या ट्रेड किया है, उसका रीज़न क्या था, लॉजिक क्या था ट्रेड का, वो सब कुछ मैं आपको अपडेट करने की कोशिश करूँगा दोस्तों। आज की जो live trading है पहले उसे देख लेते हैं।
अभी हाल फिलहाल में मार्केट सेलर के कंट्रोल में दोस्तों, एक कैंडल में इतना बड़ा मूव आता है, ठीक है। इसको रिकवर करने के लिए अगर आप देखो तो one two three four five candle यहाँ पे बन चुकी है, फिर भी मार्केट जो ओपनिंग प्राइस है इसके आसपास भी नहीं दिख रहा है। ओके, तो यहाँ पे वीकनेस शो कर रहा है मार्केट, नीचे की तरफ जा सकता।
दोस्तों वन मिनट का टाइम फ्रेम है एंड यहाँ पे हम पैटर्न को समझने की कोशिश करते हैं। दिस एक bearish pole and flag pattern बनते हुए यहाँ पे हमें दिख रहा है, तो चांसेस वेरी हाई कि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ निकल जाए, एक डाउनफॉल हमें यहाँ पे देखने को मिले। ओके, तो दोस्तों मार्केट अभी जो ट्रेड कर रहा है फिफ्टी थ्री थाउजेंड लेवल के नियर बाई मार्केट ट्रेड कर रहा है और वीकनेस है मार्केट में, और भी नीचे की तरफ जा सकता है। फाइनली ये लेवल को अपडेट किया गया दोस्तों, ठीक है। अगर इसको ब्रेक डाउन करता है तो एक मोमेंटम हमें डाउन साइड में यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो फाइनली यहाँ पे एक एंट्री हमें मिल सकती है पुट साइड के लिए, मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ आ सकता है। ओके, तो देखते हैं क्या होता है। तो दोस्तों सिंपल एनालिसिस थी, फिफ्टी थ्री थाउजेंड के लेवल को मार्केट ब्रेक करता है तो हम एंट्री लेंगे। छः सौ क्वांटिटी को ट्रेड किया हुआ है, दो सौ सत्तर के आसपास मिला है दोस्तों, तीन सौ उनचास पचास अभी मार्केट चल रहा है। तेज़ी के साथ मार्केट नीचे आया है जहाँ पे हमने ट्रेड लिया है। प्रॉफिट लॉस यहाँ पे हाइड है, कितने पॉइंट हम यहाँ पे मिल रहे हैं दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, बट प्रॉफिट और लॉस को हाइड किया हुआ है। रीज़न क्या है पहले भी मैं अपडेट कर चुका हूँ।
चार्ट पे आ जाते हैं, कहाँ पे हमने एंट्री का प्लान किया था, दिस ये लेवल पे। इससे पहले भी एक अपडेट किया गया था दोस्तों, यहाँ पे एक flag pattern, bearish flag pattern यहाँ पे बनते हुए दिख रहा है। सो मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है, बट लेकिन हमें एंट्री यहाँ पे नहीं मिली दोस्तों। हमने जो एंट्री ली इसके आसपास एंट्री ली, दिस यहाँ पे एंट्री ली और यहाँ से तेज़ी के साथ मार्केट नीचे की तरफ आ गया, जैसा कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। अभी यहाँ पे आ जाते हैं चार्ट पे, दिस ये चार्ट पे जैसा कि आप देख रहे हो, दिस ये कैंडल क्लोज है, इसके बाद हमने एंट्री ली यहाँ पे, ये कैंडल क्लोज के बाद हमने ट्रेड लिया है। और भी मार्केट नीचे आ सकता है, वीकनेस है यहाँ पे, मार्केट और भी नीचे की तरफ आ सकता है दोस्तों। दोस्तों आइए यहाँ पे निकाल देते हैं, ठीक है। थ्री सिक्सटी फोर के आसपास मार्केट चल रहा है, यहाँ पे एग्जिट कर लेते हैं। लगभग लगभग हंड्रेड पॉइंट हमें यहाँ पे मिल एक ओके, सो फाइनली यहाँ पे हमने एग्जिट कर दिया है। चार्ट पे आ जाते हैं, देखते हैं क्यों हमने यहाँ पे एग्जिट किया है। देखिए फर्स्ट जो कैंडल है उसको अगर आप कंपेयर करो सेकंड कैंडल से तो उसकी साइज़ छोटी है, एंड थर्ड जो कैंडल है उसको अगर आप कंपेयर करते हो सेकंड कैंडल से तो उसकी साइज़ और भी छोटी होती जा रही है। सो यहाँ से मार्केट में एक रिवर्सल भी हो सकता है। जो कैंडल की स्ट्रेंथ है वो कम हो रही है, सो उसके हिसाब से हमने यहाँ से एग्जिट कर दिया है। ओके।
चलिए हमने यहाँ पे ट्रेड लिया और यहाँ पे निकल गए। क्या ये करना बहुत मुश्किल था या बहुत इजी था? जैसे कि पहले मैंने आपको बोला कि अगर हम ओवर एनालिसिस कर रहे हैं दोस्तों तो हमारे लिए बहुत मुश्किल है यहाँ पे ट्रेड लेना और यहाँ पे निकल जाना। क्यों हमने यहाँ पे एंट्री ली? यहाँ पे भी एंट्री हमें मिल सकती थी बट हमने एंट्री यहाँ पे नहीं ली। उसका रीज़न क्या था? फर्स्ट अगर हम देखें तो कल मार्केट एक रेंज में था, आज मार्केट गैप अप खुलता है। कल यहाँ पे आम रिटेलर वेट कर रहे हैं कि मार्केट अगर इसको निकालता है, ये रेंज को ब्रेकआउट करता है तो एक अच्छा खासा मूव आएगा। आज के दिन उनको यहाँ पे कोई प्रॉफिट नहीं हुआ दोस्तों, ठीक है। मार्केट गैप ओपन हुआ है, मार्केट गैप अप खुला, तो जो रिटेलर हैं वो क्या वेट कर रहे हैं कि मार्केट को हम इसके आसपास आने देते हैं, इसके आसपास आने देते हैं। और यहाँ पे मार्केट ने एक बेस बनाया है, मार्केट भी यही चाहता है, मार्केट भी ऐसा ही दिखा रहा है दोस्तों। देखो देखो मार्केट को मैंने बताया था कि ऑपरेटर को क्या चाहिए, ऑपरेटर को क्या चाहिए, ऑपरेटर को एसएल चाहिए, ट्रैप करेगा ऑपरेटर हमें। ऑपरेटर को भी पता है कि कहाँ पे रिटेलर वेट कर रहे हैं, कहाँ पे एंट्री लेने का प्लान कर रहे हैं, उसके हिसाब से मार्केट भी दोस्तों मोमेंटम करता है। बट ऑपरेटर के चाल को अगर हम समझ ले रहे हैं तो फिर हम लॉसेस से बच सकते हैं। यहाँ पे मार्केट ने बेस बनाया, यहीं से मार्केट आज के दिन फिर यहाँ से रिकवरी स्टार्ट कर रहा है, रिकवरी स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे बाइंग हुई है तो ही मार्केट ऊपर की तरफ गया है दोस्तों। बट हम क्या यहाँ पे प्लान कर रहे थे, हम क्या प्लान कर रहे थे, इतनी बड़ी सेलिंग आई है, मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, 53,000 के आसपास मार्केट क्या कर रहा है, सपोर्ट ले रहा है, 53 के आसपास सपोर्ट ले रहा है। ऊपर की तरफ मार्केट ने एक रेंज बनाया हुआ है, ठीक है, रेजिस्टेंस है। ये दोनों रेंज को अगर मार्केट ब्रेकआउट करता है, ब्रेकडाउन करता है, तो यहाँ पे कुछ हम ट्रेड प्लान कर सकते हैं। इसके ऊपर निकलता है तो सी साइड का कुछ ट्रेड हमें मिल सकता है, कुछ ऐसा price action बने तो। या फिर मार्केट अगर इससे ब्रेक करता है, इसे ब्रेक करता है और यहाँ पे कुछ सेटअप मिलता है तो यहाँ पे हम ट्रेड लेंगे। बट यहाँ पे भी दोस्तों एक ट्रेड था जो ऑलरेडी आपको लाइव मार्केट में अपडेट किया गया था। मैं अगर आपको वन मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो यहाँ पे भी ट्रेड था, और यहाँ पे ट्रेड ना लेने का रीज़न क्या था दोस्तों, मैं आपको अपडेट कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे हम देखें तो पोल एंड फ्लैग पैटर्न बन रहा था, यहाँ पे पोल एंड फ्लैग पैटर्न बनते हुए आपको यहाँ पे दिखेगा।
बियर फ्लैग पैटर्न। तो यहाँ पे चांसेस वेरी हाई था कि मार्केट जो है ना इसको नीचे की तरफ ब्रेक करे। एक बड़ी कैंडल बनी है, रिकवरी यहाँ पे स्लो हो रही है, रिकवरी जो हो रही है स्लो हो रही है, ठीक है। तो चांसेस वेरी हाई कि मार्केट यहाँ पे नीचे की तरफ ब्रेक करे। तो यहाँ पे एक ट्रेड का ऑप्शन था, यहाँ पे एंट्री का एक ऑप्शन बनता था दोस्तों। बट यहाँ पे ट्रेड ना लेने का रीज़न क्या था कि नीचे की तरफ मार्केट ने यहाँ पे जो सपोर्ट बनाया है इसके नियर बाई आके मार्केट फिर ऊपर की तरफ जा सकता है। देखिए कोई भी हंड्रेड परसेंट यहाँ पे नहीं है, ठीक है ना। आप ऐसा नहीं सोच सकते हो कि यहाँ ब्रेक किया तो इसे भी ब्रेक करके नीचे आएगा। आपको आगे की तरफ भी देखना है कि मार्केट कहाँ पे रुक सकता है। तो यहाँ पे दिख रहा था कि मार्केट अगर यहाँ पे आके अगर रिवर्सल लेता है तो हम क्या प्लान करेंगे, फिर हमारा यहाँ पे क्या होगा, ऐसे लेट होगा, यहाँ पे लॉसेस हो सकते हैं। सी साइड का कोई प्लान नहीं था यहाँ पे कि अभी हम सी को ट्रे-, ट्रेड करेंगे। सी के लिए हम देख रहे थे कहाँ पे, अगर मैं आपको यहाँ पे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखाऊँ तो जैसा कि मैंने आपको बोला कि दिस ये लेवल को अगर मार्केट यहाँ से सपोर्ट, सपोर्ट ले भी रहा है दोस्तों तो इसको अगर निकालता है तो ही हम कुछ प्लान करेंगे, ये रेंज में मार्केट को ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक ट्रेड था, बट रीजन क्या था कि ये लेवल पे मार्केट ने बेस बनाया है तो यहाँ से मार्केट ऊपर तरफ जा सकता है। सो ये जोन में मैंने कोई ट्रेड प्लान नहीं किया दोस्तों। यहाँ पे जैसे ही मार्केट ये लेवल पे आया तो वहाँ पे आपको अपडेट भी किया गया था कि दिस ये लेवल को मार्केट ब्रेक डाउन कर रहा है, इट्स मीन्स मार्केट में और भी यहाँ से वीकनेस आ सकती है। वन मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखाऊं तो एंट्री एग्जिट कहाँ पे हुई है दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। एक बड़ी कैंडल यहाँ पे बनती है, एक बड़ी कैंडल बनती है, फिर मार्केट यहाँ पे एक फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे ग्रीन कैंडल बनाता है, फिर मार्केट में यहाँ से सेलिंग देखने को मिल रही है दोस्तों। इसके आसपास हमने एंट्री ली थी और एग्जिट हमने यहाँ पे कर दिया था। एग्जिट क्यों किया था उसका रीज़न भी दोस्तों मैंने आपको अपडेट किया था कि क्यों यहाँ पे हम एग्जिट कर रहे हैं, क्योंकि जो मोमेंटम है, जो कैंडल्स की जो साइज़ है, आप देखिए नीचे की तरफ जैसे जैसे मार्केट आ रहा है कैंडल की साइज़ छोटी होती जा रही है। इट्स मीन्स जो स्ट्रेंथ है सेलिंग का, जो स्ट्रेंथ है वो लॉस कर रहा है, मार्केट लॉस कर रहा है। सो इसके आसपास हमने क्या किया था, एग्जिट कर दिया था। एग्जिट करने के बाद मार्केट थोड़ा बहुत नीचे भी आया था। ये जो मोमेंटम है ना, ये मोमेंटम को कैच किया है दोस्तों। तो बहुत सिंपल एनालिसिस थी कि हम ये जोन को अवॉइड करेंगे, ऊपर की तरफ मार्केट अगर इसको निकालता है, ये रेंज को निकालता है तो हम यहाँ पे कुछ ट्रेड प्लान करेंगे। यहाँ पे ट्रेड बनते हुए भी हम देख रहे थे, बट यहाँ पे हमने एंट्री ना ली। ना लेने का रीज़न भी मैंने आपको बताया दोस्तों कि क्यों हमने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया। यहाँ पे हम वेट कर रहे थे कल से कि ये लेवल को अगर मार्केट ब्रेक करता है तो फिर मार्केट में वीकनेस आ सकती है। कल की अगर आप वीडियो आपने देखी हो तो आपको पता होगा कि कल हमने क्या यहाँ पे अपडेट किया था। तो उसके हिसाब से ही दोस्तों यहाँ पे एंट्री लिया और जैसे ट्रेड लिया बड़ा सा मोमेंटम आया और इसके आसपास हमने एग्जिट कर दिया था दोस्तों। ओके, तो कोई यहाँ पे ओवर एनालिसिस, तो किसी भी प्रकार की यहाँ पे ओवर एनालिसिस नहीं थी दोस्तों, सिंपल एनालिसिस थी। बस हमें क्या करना था, पेशेंस के साथ अपने सेटअप का वेट करना था। पेशेंस मैं हर एक वीडियो में अपडेट करने की कोशिश करता हूँ कि पेशेंस के साथ आप अपने सेटअप का वेट कीजिए। हंड्रेड परसेंट अगर फुलफिल होता है आपका सेटअप तो वहाँ पे आप ट्रेड प्लान कीजिए।